हेलो दोस्तों तो फिल्मी वूड प्रेजेंटिंग दे एक्स्प्लानेशन अफ हॉलिवूड फिल्म आवर फादर जो रिलीज ही थी ये 2022 में और जिसका IMDb रेटिंग है 6.5 out of 10 तो इस फिल्म में हम देखेंगे एक ऐसा हवस का पुजारी जिसके कारण सैकडों घरों में हज्जारों बच्चों ने मारी किलकारी परंतु यही बच्ची आखिर क्यों अपने इस नाजायज बाब को भेजना चाहते हैं जेल ये देखेंगे इस फिल्म में तो चलिए सुरू करते हैं एक्स्प्लानेशन का खेल परंतु उससे पहले अगर करते हो फिल्मी वूट से प्यार तो वीडियो को लाइक सेर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब और बल आइकन को प्रेस कर दो यार तो फिल्म में स्टार्ट होता है और हम 35 साल की जोग्टी को देखते हैं जो अपने माता-पिता से अलग दिखती थी इस वज़े से वो ये सोचती थी कि सायद उसे गोद लिया गया था जब वो बड़ी होती है तो अपनी मौम से इस बारे में पूछती है तब उसे उस सच का पता चलता है जिसकी उसे उमीद तक न थी दरसल जोग्टी के पिता रंडुआ होते हैं वो बच्चे पैदा करने में असमर्थ थे वो नामर्दी के शाक्षात सिकार थे और उस टाइ प्रिम किसी विक्की डोनर से उसका सुकराणू लेकर जख़क्टी के मौम के भूल में भर दिये और फिर वी सेचन की लंबी प्रक रिया के बाद जख़क्ती पैदा हुई इसलिए वो अपने भाई बेहन को ढूनने में लग जाती है। जोंक्टी डॉक्टर दोलांड क्राइम के पास भी जाती है और उस सुक्राणो दाता विक्की डोनर के बारे में जानने की जिग्यासा प्रकट करती है जिसके सुक्राणू से जोंक्टी का जन्म हुआ है। ये सुनकर डॉक्टर दोलांड साफ साफ मना कर देते हैं जिससे जोंक्टी काफे निरास हो जाती है पर तभी उसकी नजर दूरदर्शन पर चल रही है एक विग्यापन पर जाता है जहां डियने टेस्ट और जेनेटिक्स के बारे में बता रहे हैं जोंक्टी ये देखकर चमतकार चमतकार चिलाने लगती है और अपना डियने सेंपल उस वेबसाइट पर सेयर कर देती है यहां जोंक्टी जो देखती है उसका होस उडा देता है दरसल यहां जोंक्टी का सेंपल साथ लोगों से मिल जाता है इसका मतलब था कि जुक्टी के साथ भाई बहन इस संजार में जिन्दा गूम रहे थे ये चौकाने वाली बात इसलिए थी क्योंकि एक सुक्रानुदाता सिर्फ तीन बार ही सुक्रानुदान कर सकता था इसके पीछे वज़ ये थी कि ये विधी सुक्रानुदाता की पहचान को सारवजनिक न करने में सहायक था और अगर किसी एरिया में जुक्राणुदाता तीन से ज़्यादा बार जुक्राणुदान करता है तो उससे होने वाले बचों में बड़े होकर संबंद बनाने और साधी करने का खतरा था जिसके कारण कई भाई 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 भानों से मिलती है और अपनी चिंता व्यक्त करती है पहले तो सभी अपने सक के दायरे में डॉक्टर दोलांड क्राइम को ही लाते हैं और उसे ही सुकरान दाता विक्की डोनर समझ लेते हैं और ये सोचने लगते हैं कि सायद डॉक्टर दोलांड ने ही उन सभी के मॉम्स को प्रेगनेट किया था लेकिन डॉक्टर दोलांड क्राइम काफी इजगदार डॉक्टर था और उस पर सिर्फ सक के बुनियाद पर आरोप नहीं लगाया जा सकता था इसलिए वे सब ये तै करते हैं कि वे सब अपने बायोलोजिकल पिता को हर हाल में ढूनेंगे चाहे उनको कितनी भी मेहनत और जिल्लत का सामना करना पड़े फिर सातो भाई बहन मिलकर इन्वेस्टिकेसन सुरू करते हैं और सिल्विया नामा के कलड़की की खोज करते हैं सिल्विया के DNA टेस्ट से पता चलता है कि वो जोक्टी की बायोलोजिकल कजन है क्योंकि उसका DNA जोक्टी से थोड़ा बहुत मिलता था पूरा नहीं जोंक्टी को सिल्विया से बात करने के बात पता चलता है कि सिल्विया का सरनिम डॉक्टर डोनाल्ड के नाना के सरनिम से मैच करता है फिर जोंक्टी अपना सक पुकता करने के लिए सिल्विया से पूछती है कि क्या तुम्हारा कोई हीत जन डॉक्टर दोनाल्ड क्राइम नाम का है तो सिल्विया बताती है कि हाँ उसके रिस्ते में एक डॉक्टर है जिनका नाम डॉनाल्ड क्राइम है जुक्ती इसकी रिपोर्ट ऑफिसर जेनरल को करती है और साथ साथ रेडियो टीवी नीज पेपर सब को इस बारे में इतला देती है पर फिर भी उसकी कोई मदद नहीं की जाती फिर कुछ महीनों बाद ये न्यूज अंजू जी नामक एक न्यूज रिपोर्टर पब्लिस कर देती है अंजू जी पर्सनली इस नीज में काफी इंटरिस्टेट थी अंजू जी डॉक्टर दोनाल्ड से भी इस बारे में बात करती है उधर दूसरी और जोक्टी के भाई बहनों का संख्या बढ़कर साथ से चौदा हो गया था चौदावी लड़की जूली थी जूली का हस्बिंड हम ऐसा कहता था कि हम दोनों एक जैसे देखते हैं जब जूली ने अंजू जी के नीज देखा तो उसने अपने मॉम से इस बारे में पूछा तब जूली की मॉम ने कहा कि हाँ हमने अपना इलाज डॉक्टर डोलांट से करवाया जरूर था पर तुम जिस शुक्रानों से पैदा हुई हो वो शुक्रान तो तुमारे बाबु जी का ही था पर जब जूली ने अपना डिये ने टेस्ट करवाया तब सब चौक गएं क्योंकि जूली का डिये ने उसके पिता से बिलकुले नहीं मिल रहा था परन्तु जूली के पती का डिये ने उससे पूरा मिल खा रहा था अब तक कुल जूक्टी के सतरह भाई बहन खोजे जा चुके थे सतरह हुआ बंदा था मंटू जब मंटू की मौम ने डॉक्टर डोलांड से इलाज करवाया था तब डॉक्टर डोलांड ने मंटू की मौम को आईसीउ में नंगा होकर लेटने को कहा था और कुछ देर के लिए खुद दूसरे कमरे में चले गए और जब बाद में वो आएं तो सुक्रानू से भरी एक पोटली लेकर आएं और मंटू की मौम के में भर दिया पर मंटू को ये बात अब पता चला जब उसका डिये ने उसके बाप से नहीं बलकि जोक्टी और जूली से मेल खाता है अब धीरे धीरे अंजू जी इस न्यूज को अपने चैनल पर खुबे चलाने लगी और जोक्टी ने भी बाकी भाई बैनों के साथ मिलकर अपनी लड धंकी देते हैं हलांकि जोक्टी पर इस धंकी का कोई असर नहीं हुआ और वो अपनी लड़ाई जारी रखी इधर एक के बाद एक करके जोक्टी के भाई बहनों की संख्या बढ़ती ही जा रही थी पर यहां एक बात सामने आई कि जोक्टी सहित सभी भाई बहनों में कोई जोक्टी की ही तरह एक के बाद एक कई बीमार लोग सामने आते जा रहे थे इससे जोक्टी ने डॉक्टर दोलांड के खिलाफ कोट में केस भी फाईल कर दिया डॉक्टर दोलांड क्राइम पर छीना जप्टी धोखा दड़ी और बलातकार जैसे काफी गंभीर आरोब भी लगें ये कहानी धीरे-धीरे काफे इंट्रेस्टेड होती जा रहे थे डॉक्टर दोलांड को लेकर कई लोग अब सामने आने लगे थे और उन्होंने जो बताया वो चौक आने वाला था दरसल डॉक्टर दोलांड चर्च के फांडर मेंबर्स में से एक थे वो बहुत ही खुफिया जीने वाले और कृष्चयनटी को मानने वाले कटर इसाइन थे वो कुमार वाली मोवमेंट नाम कृष्चयनटी कल्ट को फॉलो करते थे दरसल इस कल्ट को मानने वाले लोगों का ये मानना था कि जैसे एक ही गोड़ से यतनी बड़ी दुनिया बनी है वैसे ही अगर एक ही पिता से ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हों तो उन पर गौड का असिरवात बना रहता है। कुछ लोग तो ये भी कहते थें कि डॉक्टर दोलांट एक जाती वादी व्यक्ति है। वो बागी जातियों से नफरत करता था। डॉक्टर दोलांट सिर्फ इसाई नसल के बच्चों को पैदा करना चाता था और एक तरह से जितनी भी औरते उसके पास आती थी वो उन सब पर एक्सपेरिमेंट करता था। अब इन तत्यों को सबूत और गवाह के तोर पर कोट में पेश किया जाता है जिससे डॉक्टर दोलांट क्राइंग के फसने के पूरे चांस थे हैं लेकिन डॉक्टर दोलांट भी अपनी पूरी ताकत लगा देते हैं और जज़ वकील सब को खरिद लेते हैं डॉक्टर द पूल कर अपनी लाइफ को वापस से इंज्वाई करना सुरू कर दिये हाला कि जोक्ती सहित कुछ भाईबहन अपनी लडाई आज भी जारी रखे हुए हैं और अभी तक उनके 94 भाईबहन मिल चुके हैं और अभी भी जारी है डॉक्टर दोलांट के दर्द को बया करते हु कि मेरे नाजायज बच्चे कहते हैं कि मैं डॉक्टर नहीं भांड हूँ किसी भी मादा में अपने सुकरानों जाडने वाला पागल सांड हूँ पर सच कहूं तो तुम नहीं छीन सकते मुझ से मेरा हुनर है मेरे बच्चों क्योंकि मैं सुकरानों रूपी अमरित से भरा आ किमेंटर फिल्म कमेंट करके जरूर बताएं अगर वीडियो पसंद आजा हो तो लाइक और शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइगन को प्रेस जरूर से जरूर और जल से जल्द कर दें और कमेंट करके ये बताएं कि आगे कौन सी मुवी की सील तोड़ी ज झाल